अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में आप टेट जानें पूर्व सांसद धर्मेंद्रियादव को हुआ है कोरोना धर्मेंद्रियादव का सैफ़ई में चल रहा है इलाजड बदायू से पूर्व सांसद और सपा के दिगजनेता धर्मेंद्रियादव को कोरोना का संक्रमण हुआ है धर्मेंद्रियादव का इलाज सेफई मेडिकल कॉलेज में चल रहा है इस से बीच धर्मेंद्रियादव के समर्थक उनके जल्द ठीक होने की दुआ कर रहे हैं साथ ही पूरुसांसा धर्मेंद्रियादव को जल्द समर्थक अपने बीच देखना चाते हैं अस्पतार में भरती धर्मेंद्र यादब ने इस से बीच ट्वीट कर अपने समर्थकों के साथ अपनी सेहत की जानकारी साजहा की इस ट्वीट के जरीए धर्मेंद्रियादम ने जहां सेहत की जानकारी दी, वहीं मेडीकल स्टाफ उनके साथ कैसा है और कैसे उनको दबायां दी जा रही है कि यहां जानकारी दी यहां के डॉक्टर्स, एवम, मेडिकल स्टाफ बहतर इलाज कर रहे हैं आप सभी के आशिरवाद से जल्द ही स्वस्त होकर लोटूंगा आपको बता दें कि लखनों में धर्मेंद्रियादब ने कोरोना का सेंपल दिया था जिसके बाद उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई रिपोर्ट पॉजिटिव आते ही धर्मेंद्रियादब को सेफ़ई मेडिकल कॉलेज में भरती करवाया गया धर्मेंद्रियादब के साथ हो रहने वाले उनके ड्राइबर का भी टेस्ट करवाया गया जिसकी रिपोर्ट नेगेटिव आई धर्मेंद्रियादब के परिवार के लोगों का भी अब कोरोना टेस्ट किया जा सकता है इसके अलावा पूर्व सांसत की कॉंटेक्ट ट्रेसिंग की जा रही है कि आखिर उनको संक्रमड हुआ कैसे स्वास्य विवा की टीम लगातार जाच कर रही है वहीं धर्मेंद्रियादब की चाहने वाले उनके जल्द ठीक होने की दुआ कर रहे है सबी का कहना है कि जल्द ही उनके नेता ठीक हो जाएंगे और वो फिर मैदान में उतर कर पार्टी के लिए काम करेंगे वहीं धर्मेंद्रियादब का लगातार इलाज किया जा रहा है और चिकिसकों की टीम का कहना है कि उनकी सेहत में सुधार हो रहा है वो जल्द ही सही हो जाएंगे धर्मेंद्रियादब ने भी इसकी जानकारी ट्वीट के जरिये दी है और उन्होंने कहा है कि वो बहतर महसूस कर रहे हैं और जल्द ही लोगों के आशिरवाद और दौाओं से वो ठीक होकर सब के बीच लोटेंगे जोरो रिपोर्ट मीडिया हल चल